हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल मौडर्न इस्टेडी में मैर सत्खान आज आपके साथ संभिधान से रिलेटेड 20 महतुपूर कोईस्टन जो आपके जीके के लिए बहुत महतुपूर कोईस्टन है जीएस के लिए बहुत महतुपूर कोईस्टन है त अपना त्याग पत्र किसको दे सकता है इसका जो करेक्ट एंसर होगा दोस्तों वह जाएगा आपका राश्टपती राश्टपती को यह अपना त्याग पत्र दे सकता है दोस्तों अगर आपको एंसर पता है तो आप कमेंट बाक्स में एंसर दे सकते हैं इससे पहले कि मैं बत तो जिसको त्याग पत्र दिया जा सकता है उसी वही न्यूक्ति करता है यानि कि राश्ट्पति ही न्यूक्ति करता है राजपाल की जो next question है number 3 पे आपका कि राज्य का कारिकारी अध्यच कौन होता है इसी भी राज्य का कारिकारी अध्यच कौन होता है मुख मंत्री, राज्यपाल, मुख मंत्री का सचिव, मुख सचिव तो राज्य का कारिकारी अध्यच राज्यपाल होता है ब्हारत सरकार का प्रमुख बिधी अधिकारी कौन होता है चार आपसंस है आपके पास भारत का मुख निया इधिस भारत के बिधी मंत्री उचितम न्यायाले का पंजीयक और भारत के महान नियावादी तो इसका जो आपसन है भारत के प्रमुक विदियाधिकारी वो होते हैं भारत के महान नियवादी Attonie General of India जो कि इस समय आपके भारत के Attonie General of India है ك.k. Venu Gopal जो इस समय भारत के Attonie General of India है तो जो आपका क्वेस्चन है वह है लोगसभा में विस्वास मत प्राप्त करने से पहले त्याक पतर देने वाले प्रधान मंतरी कौन थे? कि लोग सभा में विस्वासमत प्राप्त करने से पहले किस ने त्याक पत्र दे दिया था तो आपके पास दो प्रधान मंतरी के नाम दिये गए हैं चौधरी चरड़ सिंग, अटल बिहारी, वाजपेई उपर युक्त दोनों या इन में से कोई नहीं चार आपसंस आपके पास हैं, इसका सटीक जो सही एंसर है आपसे कई जाम्स में पूछा गया कोईस्टन है उपर युक्त दोनों, चौधरी चरड़ सिंग और अटल बिहारी वाजपेई दोनों ने ही त्याक पत्र दे दिया था विश्वासमत प्राप्थ होने से पहले ही हमारा नेक्स कोईस्टन है अभी तक पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्ती हो चुकी है भारत में भारत में प्रधानमंत्री का पल समालते हुए कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्ती हो चुकी है इसका answer है आपका 3 तीन प्रधान मंत्रियों की मृत्ति हो चुकी है कारिकाल में ही next जो question है आपका वो है भारत के प्रथम सिख प्रधान मंत्री भारत के प्रथम सिख प्रधान मंत्री कौन हुए है आपके पास options है मनमोहन सिंग, SS Ahlualia, Modern Singh Ahlualia, Captain Arvinder Singh तो जो अपसन आपका सही है प्रथम सिख प्रधान मंत्री बने है आपके मनमोहन सिंग next जो आपका question है कह रहा है प्रथम पूर्ड गैर सरका कांग्रेसी प्रधान मंत्री यानि कि पूरी तरह से बहुमत से BJP के बनने वाले प्रधान मंत्री कौन थे इनको कांग्रेस का सपोर्ड लेना पड़ा था प्रधान मंत्री बनने के लिए लेकिन अटल बिहारी वाजपेई पूर्ड गैर स कांग्रेसी प्रधान मंत्री बने next जो आपका question है वो है कि संबिधान निर्मात्तरी सभा में जंडा समित के अध्यच कौन थे जो जब बन रहा था संबिधान उसमें जंडा समित के अध्यच कौन थे आपके पास absence है जेबी क्रिपलानी डाक्तर भीमरा उंबेटकर के एम मुंसी जवाहरलाल नहरू तो आपका जो सही answer है इसका यह है जेबी क्रिपलानी जेबी क्रिपलानी बने थे जंडा समित के अध्यच next जो आपका question है कि राष्टिय जंडे की अभिकलपना को भारत के संबिधान सभा में ग्रहण किया गया कब आपके पास आपसंस है चार जुलाई 1948, जुलाई 1950, जुलाई 1947 और अगस्त 1947 तो संबिधान सभा में जंडे की अभिकलपना को ग्रहण किया गया था जुलाई 1947 में आपका correct answer है जुलाई 1947 नेक्ट जुलाई आपका question है 12 नमर का वह है कि भारतिय सभा के प्रत्थम दिन की अध्यच्छता किसने की जुलाई संभा लगा उसका प्रत्थम दिन की अध्यच्छता किसने की थी आपके पास आपसंस है डाक्टर राजेंद प्रसाथ, डाक्टर भीम रावंबेटकर, पन बनाया गया का संभिधान सभा का तो पहली अध्यच्छता पहले दिन के डाक्टर सचितन सिन्हा ने किया था अगर पूछा जाए परमानेंट कौन थे तो परमानेंट डाक्टर राजेंदर प्रसाथ थे, नेक्ट जो आपका question है वो कह रहा है कि भारतिय संभिधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संभिधान कितनी थी जो संभिधान सभा बन रहा था उसमें महिला सदस्यों की संभिधान कितनी थी आपके options है 10, 13, 12, 15 तो इसका जो सही answer है वो है 15 पंदरा थी महिलाओं की संभिधान सभा में नेक्ट जो है वो है भारत को गरतंत्र क्यों कहा जाता ह यह एक most important question है कि यह आपको थियोरी में भी आ सकता है कि भारत को गरतंत्र क्यों कहा जा सकता है तो भारत को गरतंत्र क्यों कहा जा रहा है इसके लिए चार आपसंस हैं आपके सामने इसकी विधान मंडलों की अधिक्तम संख्या जनता द्वारा परत्यचे चुनी जाती है या राज्य होने के कारण या भारतिय नागरिक मुल भूत्य अधिकारों का प्रियोग करती है इसलिए यहां राज्य का प्रमुख प्रमुख जो होता है वो निर्धार्य समय के लिए चुना जाता है इसका जो सही एंसर है वह आपका फोर्थ नंबर का एंसर है कि जो राज्य क प्रमुख्षेर्ण मंत्री यार मुख्यमंत्री वो एकिनिश्य समय के लिए जंता द्वारा चुना जाता है जंता को पूरी सोतंत्ता होती उसको चुनने के लिए भारत को गरतंत्र राज कहाज है पहारा जो कौस्ट क्षेम कि वहाud की से संविधान की कौन सी विशेश बीटेट में भारत का भारतिय समिधान के कौन से लचषड आईरिस सम्विधान से कौन आयर्लेंड पास चार आपस चार आप है आपके आयरलेंड के संभिधान से नेक्ट जो आपका question है वो कह रहा है संघात्मक सासन ब्योस्था सरप्रथम किस देश ने बनाया किस देश ने संघ की ब्योस्था अपना यानि कि राज्यों को जोड़ करके एक बड़े राज्य की अस्थापना की वो था आपका कौन सा आपके पास चार आपसंस है अमेरिका, कनाडा, रूस, नाइजिरिया तो इसका जो सही एंसर है वो है आपका कनाडा कनाडा ने सबसे पहले संघीय सासन ब्योस्था का अस्थापना किया नेक्ट जो आपका question है वो है अनुचेद 81 अनुचेद 81 में अर्टिकल 81 में बताया गया है किस तरह से लोकसभा का गठन किया जाए next जो आपका question है वो कह रहा है मौल सम्विधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निदारित की गई थी जब सम्विधान बनाया गया तो उस समय लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी आपके पास absence है 500, 530, 510, 525 तो जब सम्विधान बनाया गया उस समय मौल जो सम्विधान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या थी वो थी 500 ये है आपका सटीक answer और इस समय भारत में जो संविधान लोक सभा है उनकी अलिक्तम संख्या कितनी हो सकती है 552 हो सकती है लिकिन उस समय कितनी थी जब मोल संविधान बनाया गया 500 था 52 बढ़ाया गया है नेक्स जो आपका 20 नंबर का कोईस्टन है वो कह रहा है भारतिय संविधान का निर्माता किसे माना जाता है किसे भारतिय संविधान का जनक माना जाता है महत्मा गांधी जवाहर लाल नहरू बी आर अमबेटकर बी एन राओ तो इसका जो सही एंसर है वो क्या है आपका डाक् समिधान का रूप लेता था नहीं तो नहीं इसलिए इनको समिधान का जनक कहा जाता है समिधान का निर्माता कहा जाता है तो यह थे दोस्तों हमारे 20 चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेजिए आपको ऐसी वीडियो लगातार मिलती रहेंगी वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद